Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में sociology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं जो पिछले 15 से 20 सालों में पूछे गए एग्जाम, चाहे वह जीआरसी हो या पीजीटी, ugc net jrf हो या असिस्टेंट प्रोफेसर आदि एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस को इस वीडियो में शामिल किया गया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये जरूर बताएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे practice set के क्वेश्चन नंबर वन को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, ग्रामीण समाजशास्त्र की उत्पत्ति सबसे पहले कहां पर हुई? ऑप्शन नंबर ए है फ्रांस में, ऑप्शन नंबर बी अमेरिका में, ऑप्शन नंबर सी इंग्लैंड में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जर्मनी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अमेरिका में। एक व्यवस्थित विज्ञान के रूप में ग्रामीण समाजशास्त्र की उत्पत्ति सबसे पहले वर्ष 1876 में, कब? सबसे पहले वर्ष 1876 में जो है अमेरिकी विश्वविद्यालय में ग्रामीण समाजशास्त्र का अध्ययन जो है प्रारंभ हुआ। ग्रामीण समाजशास्त्र विषय की उत्पत्ति और विकास में अमेरिका के विद्वानों का जो है विशेष योगदान रहा है। अमेरिका में ग्रामीण समाजशास्त्र का विकास 19वीं शताब्दी में मानवतावादी दान के रूप में हुआ है। 19वीं शताब्दी में अमेरिका का में जो है यह काल ग्रामीण सामाजिक पतन का काल जो है था। ग्रामीण समस्याओं को हल करने में विभिन्न विद्वानों ने ग्रामीण साहित्य का जो है सृजन किया। यह समय था जब ग्रामीण समाजशास्त्र का जो है जन्म हुआ। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा सेकेंड क्वेश्चन है, किसी सामाजिक अध्ययन में कौन एक आवश्यक है? तो इनमें से कौन सा है जो एक आवश्यक है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अध्ययन क्षेत्र और निदर्श। ठीक है, किसी सामाजिक अध्ययन में अध्ययन क्षेत्र और निदर्श जो है यह आवश्यक है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, समाजशास्त्र का अध्ययन भारत में सर्वप्रथम कहां पर जो है प्रारंभ हुआ? ऑप्शन नंबर ए है दिल्ली में, ऑप्शन नंबर बी है लखनऊ में, ऑप्शन नंबर सी मुंबई में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी कोलकाता में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मुंबई में। समाजशास्त्र का अध्ययन भारत में सर्वप्रथम वर्ष 1914 में, कब? सर्वप्रथम वर्ष 1914 में जो है मुंबई विश्वविद्यालय में एक ऐच्छिक के रूप में जो है प्रारंभ हुआ। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र की विषय वस्तु की रूपरेखा को किसने प्रस्तुत किया? तो किसने प्रस्तुत किया? ऑप्शन नंबर ए अगस्त काम्टे ने, ऑप्शन नंबर बी इमाइल दुर्खीम ने, option number C H M Johnson ने और लास्ट है option number D Alex Inkeles ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एलेक्स इंकल्स ने।
समाजशास्त्र के विषय वस्तु की रूपरेखा को एलेक्स इंकल्स ने प्रस्तुत किया है। इन्होंने अपनी पुस्तक व्हाट इज़ सोशियोलॉजी 1965 में समाजशास्त्र को सही तरह से जो है परिभाषित करने के लिए कई वैकल्पिक वैकल्पिक उपागम जो है अपनाए हैं, जिनमें तीन प्रमुख उपागमों के द्वारा जो है समाजशास्त्र का अर्थ देखा जा सकता है। ये उपागम कौन कौन से हैं? पहला है ऐतिहासिक, कौन सा है? पहला है ऐतिहासिक, दूसरा कौन सा है? दूसरा है आनुभविक, दूसरा है आनुभविक तथा तीसरा है विश्लेषणात्मक, ठीक है, तीसरा है विश्लेषणात्मक। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वानवीज के अनुसार समाजशास्त्र की विषय वस्तु का एकमात्र वास्तविक आधार क्या है? ऑप्शन नंबर ए सामाजिक संगठन, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक संबंध, ऑप्शन नंबर सी सामाजिक प्रक्रिया और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सामाजिक क्रिया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सामाजिक संबंध। वानवीज के अनुसार समाजशास्त्र की विषय वस्तु का एकमात्र वास्तविक आधार सामाजिक संबंध है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र के प्रादुर्भाव के लिए कौन सी मुख्य घटना जिम्मेदार है? ऑप्शन नंबर ए फ्रांस की राजक्रांति, ऑप्शन नंबर बी औद्योगिक क्रांति, ऑप्शन नंबर सी प्रथम विश्व युद्ध और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी दोनों यानी कि ए और बी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ए और बी दोनों। समाजशास्त्र के प्रादुर्भाव में फ्रांसीसी क्रांति तथा औद्योगिक क्रांति का अहम योगदान है। साथ ही चौदहवीं से उन्नीसवीं शताब्दियों के बीच हुई थी, ठीक है। वाणिज्यिक तथा वैज्ञानिक क्रांतियों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका जो है इसमें अदा की है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि फ्रांस की राज्य क्रांति और औद्योगिक क्रांति। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र किसका अध्ययन है? तो समाजशास्त्र किसका अध्ययन है? ऑप्शन नंबर ए मानव व्यवहार का, ऑप्शन नंबर बी समाज का, ऑप्शन नंबर सी राजनीतिक व्यवस्था का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी आर्थिक समस्याओं का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि समाज का। समाजशास्त्र समाज का अध्ययन है। गिडिंग्स का मानना है कि समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वर्तमान समय में समाजशास्त्र के वैज्ञानिक अध्ययन की परिपक्वता एवं उसकी लोकप्रियता में सर्वाधिक योगदान है। सर्वाधिक योगदान किसका है? ऑप्शन नंबर ए फ्रांस का, ऑप्शन नंबर बी इंग्लैंड का, ऑप्शन नंबर सी अमेरिका का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी भारत का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अमेरिका का। किसका? अमेरिका का। समाजशास्त्र के विकास में इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी एवं अमेरिका का जो है विशेष योगदान रहा है, किंतु इस विषय का सर्वाधिक विकास 20वीं शताब्दी में अमेरिका में हुआ है। यहाँ गिडिंग्स हो गए, Sumner, Bard, Park, Beggs, Sorokin, Zimmerman, MacIver, Ogburn, Parsons, Merton Young और कोजर ने जो है समाजशास्त्र के विषय में सराहनीय कार्य जो है किया है। सर्वप्रथम अमेरिका के येल विश्वविद्यालय में ही समाजशास्त्र का अध्ययन अध्यापन जो है कार्य जो था वह प्रारंभ हुआ था। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र का जन्म से पूर्व नाम था। ऑप्शन नंबर ए सामान्य समाजशास्त्र, ऑप्शन नंबर बी सामाजिक भौतिकी, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक विज्ञान और लास्ट है ऑप्शन नंबर सी सामाजिक विज्ञान, ठीक है, लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सॉरी सामाजिक जीव विज्ञान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सामाजिक भौतिकी। फ्रांसीसी विद्वान अगस्त काम्टे के गुरु सेंट साइमन भौतिक विज्ञानों के समान समाज को ए, जो है ऐसे विज्ञान बनाना चाहते थे जिससे सामाजिक घटनाओं का व्यवस्थित अध्ययन किया जा सके। काम्टे ने सर्वप्रथम वर्ष 1838 में, कब? 1838 में समाजशास्त्र शब्द का प्रयोग किया। इससे पहले उन्होंने इसका नाम जो है सामाजिक भौतिकी रखा था। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, मुझे आपसे एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी कि यदि आप लोग सुबह में अपलोड होने वाले रेगुलर जो है करंट अफेयर्स की CLASSES नहीं ले रहे हैं तो आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किए गए करंट अफेयर्स की CLASSES जरूर लीजिए, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उसमें जो है प्रॉपर तरीके से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन होते हैं उनको जो है अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता है और साथ ही साथ करंट अफेयर की क्लास में जो है मैप की सेशन भी इंक्लूड किए जाते हैं जिसमें रेगुलर जो है किसी न किसी कंट्री के बारे में जो है रेगुलर मैप के थ्रू जो है एक्सप्लेनेशन दी जाती है। तो यदि आप जो है करंट अफेयर की CLASSES जो कि मॉर्निंग में एट ओ क्लॉक के आसपास जो प्रोवाइड की जाती है उसको अटेंड करते हैं तो आपके करंट से के साथ साथ जो है मैप से रिलेटेड भी जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी कवर होंगे। तो आप लोग मॉर्निंग में अपलोड होने वाले करंट अफेयर यानी कि डेली करंट अफेयर्स की CLASSES भी जरूर लिया करिए, ठीक है। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, सोशियस और लोगास। ये क्रम, ये शब्द क्रमशः संबंधित है, किससे संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लैटिन और ग्रीक भाषा से। समाजशास्त्र लैटिन शब्द सोशियस एवं यूनानी शब्द लोगस को जो, लोगस से जो है मिलकर बना है। सोशियस का अर्थ है समाज तथा लोगस का अर्थ है अध्ययन अथवा विज्ञान। तो जो है समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ होता है समाज का विज्ञान। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, पहले को कथन है तथा दूसरे को उसके कारण आर से दर्शाया गया है। कथन ए कह रहा है कि समाजशास्त्र की उत्पत्ति एक विघटित समाज के काल में हुई जिसका लक्ष्य सामाजिक विघटन के कारणों का अध्ययन और समाज में व्यवस्था को स्थापित करना था। और इसका कारण कह रहा है कि समाजशास्त्र केवल उस समाज में महत्व रखता है जो समाज संकटों से भरा हो। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कोटों से आंसर का चयन कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कथन ए सही है परंतु इसका जो कारण दिया गया है आर यह हमारा गलत है, ठीक है।
समाजशास्त्र मानव समाज का अध्ययन है। इसकी उत्पत्ति फ्रांस में फ्रांसीसी क्रांति के फलस्वरूप हुई है। अगस्त काम्टे ने फ्रांसीसी क्रांति की व्याकुलता के शीघ्र बाद ही लिखते हुए प्रस्तावित किया है कि सामाजिक निश्चयात्मक के माध्यम से ही सामाजिक बुराइयों को दूर किया जा सकता है। इससे यह अर्थ लगाया जा सकता है कि समाजशास्त्र की उत्पत्ति एक विघटित समाज के काल में हुई, जिसका लक्ष्य सामाजिक विघटन के कारणों का लक्ष्य और समाज में व्यवस्था को स्थापित करना था। समाजशास्त्र मानव के सामाजिक संरचना और गतिविधियों से संबंधित जानकारी को परिचित करने और उनका विकास करने के लिए है। इस वजह से कारण आर जो है हमारा गलत है तथा कथन ए सही है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र को अमेरिकन साइंस कहा जाता है क्योंकि अमेरिका में हुआ था समाजशास्त्र का। ऑप्शन नंबर ए जन्म, ऑप्शन नंबर बी नामकरण, ऑप्शन नंबर सी सर्वाधिक विकास और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी वैज्ञानिक रूप का विकास। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सर्वाधिक विकास। वैज्ञानिक तरीके से समाजशास्त्र का विकास सर्वप्रथम जो है कहाँ पे होता है? तो वह फ्रांस में होता है। किसके आधार पर? वैज्ञानिक आधार पर। जबकि समाजशास्त्र का व्यापक अध्ययन जो है यह अमेरिका में होता है, जहां यह प्रोफेशनल रूप में विकसित हुआ था, इसीलिए समाजशास्त्र को अमेरिकन साइंस भी जो है कहा जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र की उपयोगिता क्या है? ऑप्शन नंबर ए समाज विषय वैज्ञानिक ज्ञान में अभिवृद्धि, ऑप्शन नंबर बी नौकरी प्राप्त करने में सहायक, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक कल्याण में सहायक और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि समाज विषय वैज्ञानिक ज्ञान में अभिवृद्धि। समाजशास्त्र संपूर्ण मानव समाज के बारे, बारे में जो है वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने, नवीन सामाजिक परिस्थितियों में अनुकूलन करने, समाज में सह अस्तित्व की भावना का प्रचार करने, परंपराओं के अध्ययन में योग देने और राष्ट्रीय एकता में सहयोग करने में सहायक है। अर्थात समाजशास्त्र समाज विषय वैज्ञानिक ज्ञान में अभिवृद्धि करता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र क्या है? ऑप्शन नंबर ए सामाजिक दर्शन, ऑप्शन नंबर बी सामाजिक विज्ञान, ऑप्शन नंबर सी समाज सुधार आंदोलन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी समाजवाद का एक प्रकार। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सामाजिक विज्ञान। समाजशास्त्र संपूर्ण समाज का एक समग्र इकाई के रूप में अध्ययन करने वाला एक विज्ञान है, जिसमें सामाजिक संबंधों का व्यवस्थित अध्ययन किया जाता है। सामाजिक संबंधों को ठीक से समझने की दृष्टि से सामाजिक क्रिया, सामाजिक अंतःक्रिया एवं सामाजिक मूल्यों पर इस शास्त्रों में विशेष जोर जो है दिया गया है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, फ्रेंच क्रांति के समय फ्रांस का राजा कौन था? ऑप्शन नंबर ए है लुइस 15, ऑप्शन नंबर सी है लुइस 14, ऑप्शन नंबर सी है एडवर्ड 3 और लास्ट ऑप्शन नंबर डी झार 9। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि लुइस 14। फ्रांसीसी क्रांति फ्रांस के इतिहास की राजनीतिक व सामाजिक उथल-पुथल एवं अमूल चूल परिवर्तन की अवधि थी, जो सत्रह सौ नवासी से जो सत्रह सौ नवासी से लेकर जो है 1799 तक, ठीक है, 1789 से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे तक जो है चली थी। उस समय फ्रांस का राजा लुइस फोर्टीन था। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक सामाजिकी यहाँ प्रकट हुई। ऑप्शन नंबर ए अमेरिका में, ऑप्शन नंबर बी यूरोप में, ऑप्शन नंबर सी एशिया में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी अफ्रीका में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि यूरोप में। समाजशास्त्र का जन्म 19वीं शताब्दी में 1838 में, कब? 1838 में जो है यूरोप यानी कि फ्रांस में हुआ था, किंतु इसका सर्वाधिक विकास जो था वह अमेरिका में हुआ था। समाजशास्त्र एक विज्ञान के रूप में पश्चिमी देशों में जो है आया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सी राइट मिल्स के अनुसार समाजशास्त्र क्या है? ऑप्शन नंबर ए एक शिल्प है, ऑप्शन नंबर बी एक विज्ञान है, ऑप्शन नंबर सी एक कला है और लास्ट ऑप्शन नंबर डी एक विधि है। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सी राइट मिल्स के अनुसार समाजशास्त्र एक शिल्प है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक आकृतिक विज्ञान, सामाजिक शरीर शास्त्र यानी कि संरचना एवं सामान्य समाजशास्त्र के रूप में समाजशास्त्र की विषय वस्तु को किसने बांटा है? किसने बांटा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि इमाइल दुर्खीम ने। दुर्खीम ने सामाजिक आकृतिक विज्ञान, सामाजिक शरीर शास्त्र यानी कि संरचना एवं सामान्य समाजशास्त्र के रूप में समाजशास्त्र की विषय वस्तु को जो है बांटा है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र का उद्भव मूलतः किसकी दार्शनिक अभिलाषा है? पॉइंट नंबर ए दिया गया मानवीय इतिहास की प्रगति का लेखांकन। पॉइंट नंबर बी है 19वीं शताब्दी में यूरोप के सामाजिक संकट की व्याख्या। पॉइंट नंबर सी है औद्योगिकीकरण के मूल कारणों का व्याख्यान और लास्ट है पॉइंट नंबर डी फ्रांस की क्रांति का लेखांकन। तो यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है सही विकल्प चुने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ए और बी दोनों, ठीक है, यानी कि मानवीय इतिहास की प्रगति का लेखांकन और 19वीं शताब्दी में यूरोप के सामाजिक संगठन संकट की व्याख्यान व्याख्या करना। समाजशास्त्र के उद्भव एवं विकास पर विचार करें तो तीन विश्लेषण पद्धति पर उभर कर जो है सामने आती है। पहला बौद्धिक स्वरूप या दार्शनिक स्वरूप, दूसरा सिद्धांतों एवं तथ्यों का विवेचन तथा तीसरा सामाजिक एवं आर्थिक स्वरूप यानी कि फ्रांसीसी एवं औद्योगिक क्रांति। प्रथम विश्लेषण पद्धति के आधार पर सामाजिक जीवन का विश्लेषण करने वाले विभिन्न सामाजिक विज्ञानों जैसे इतिहास, राजनीतिक शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र तथा प्राकृतिक विज्ञानों में प्रयुक्त अध्ययन विधियों के सम्मिलित प्रभाव के परिणाम स्वरूप समाजशास्त्र की जो है उत्पत्ति हुई है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र को माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए मानकीय विज्ञान, ऑप्शन नंबर बी वस्तुपरक विज्ञान, ऑप्शन नंबर सी सामान्य विज्ञान और लास्ट ऑप्शन नंबर डी विज्ञान बिल्कुल नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि मानकीय विज्ञान।
बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, भारत में समाजशास्त्र के अभ्युदय के सामाजिक पृष्ठभूमि का पता लगाएं। पहला पॉइंट दिया गया है भारत में सामाजिक विचार की विरासत। पॉइंट नंबर टू है ब्रिटिश शासन के आगमन पर भारत की सामाजिक आर्थिक स्थिति। पॉइंट नंबर थ्री है औद्योगिक क्रांति और पॉइंट नंबर फोर दिया गया है भारतीय समाज की पश्चिमी पश्चिमी समझ के बारे में भारतीय मनीषियों की बौद्धिक प्रक्रिया। क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव करें। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एक, दो और चार। कौन सा सही है? एक, दो और चार का मतलब यह है कि भारत में सामाजिक विचार की विरासत, ब्रिटिश शासन के आगमन पर भारत की सामाजिक आर्थिक स्थिति और भारतीय समाज की पश्चिमी समझ के बारे में भारतीय मनीषियों की बौद्धिक प्रक्रिया। ठीक है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, मानव समाज के वैज्ञानिक अध्ययन के लिए सोशियोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग डॉट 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 ने किया था, किसने किया था? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अगस्त काम्टे ने। ठीक है, अगस्त काम्टे प्रत्यक्षवाद के जनक माने जाते हैं। उन्होंने मानव समाज के वैज्ञानिक अध्ययन के लिए सोशियोलॉजी शब्द का जो है सर्वप्रथम वर्ष 1838 में जो है किया था। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, टीबी बोटोमोर के अनुसार समाजशास्त्र तीन सोपानों से बना है, ये तीनों सोपान कौन कौन से हैं? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विश्वकोशी, उद्विकासी और प्रत्यक्ष विज्ञान। टॉम बाटोमोर के अनुसार समाजशास्त्र तीन सोपानों में बना है। ये तीनों सोपान कौन कौन से हैं? विश्वकोशी, उद्विकासी तथा प्रत्यक्ष विज्ञान। बाटोमोर पूंजीवाद और समाजवाद दोनों के दोनों को के अपने जो है अध्ययन एवं विश्लेषण के लिए जो है जाने जाते हैं। एक लेखक एवं संपादक के रूप में टॉम बोटोमोर ने मार्क्सवाद और मार्क्सवादी समाजशास्त्र की महत्ता को समाजशास्त्रियों को समझाने में महत्वपूर्ण भूमिका जो है अदा की है। उन्होंने मार्क्सवाद और पूंजीवाद पर ढेर सारे ढेर सारा बहुत कुछ लिखा हुआ है। ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वजह से इस वजह इस वजह से इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, बेसिकली क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीनों सोपान विश्वकोशीय, उद्विकासी और प्रत्यक्ष विज्ञान है। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, ग्रामीण समाजशास्त्र की उत्पत्ति सबसे पहले कहां पर हुई थी? ऑप्शन नंबर ए फ्रांस में, ऑप्शन नंबर बी अमेरिका में, ऑप्शन नंबर सी इंग्लैंड में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जर्मनी में। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन हमने आपसे पिछले प्रैक्टिस में पूछा गया था और जित इसमें मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था। और सबसे पहले तो उन लोगों को बधाई जिनको इस क्वेश्चन का आंसर पता था और उनको और उन सभी को बधाई जिन्होंने कमेंट बॉक्स में जो है राइट आंसर मेंशन किया था। ठीक है, देखिए आप लोगों से जो लास्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है आपको आता है नहीं आता, अगर नहीं आता तो आप रिसर्च किया करिए, उसके बाद आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर किया करिए कि जिस क्वेश्चन को का आंसर हमने आपसे पूछा है वो उसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
क्वेश्चन हमारा ग्रामीण समाजशास्त्र की उत्पत्ति सबसे पहले कहाँ पर हुई? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अमेरिका में हुई। ठीक है, क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं हम अपने अपने आज के लास्ट प्रश्न की तरफ। आज का हमारा लास्ट प्रश्न है, अगस्त काम्टे का विचार था कि समाज विज्ञान इसके बहुत निकट है। मानव शास्त्र के ऑप्शन नंबर ए है, ऑप्शन नंबर बी जीवशास्त्र, ऑप्शन नंबर सी मनोविज्ञान और लास्ट ऑप्शन नंबर डी सामाजिक मानव शास्त्र। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें, और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके कमेंट को जरूर मेंशन करेंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।